सो फर्ष्ट और बोल्ट सबसे पहले जब आपना बैग रेड़ी करते हैं डाउंड जाने के लिए या ट्रेनिंग में जीमिया कलब किसी भी दो बैग राउंडब करते हैं जरूरर रखें कमट सव्वे कम एक लिटर पानी की बोटल आप झाया टेरी कर सकते हैं क्योंकि आपको अपने recovery drinks के लिए आपको अपने एनर्जी drinks के लिए sports drink के लिए भी पानी की ज़रत पड़ती है गरांट पर तो अच्छा होगा आप अपने साथ अपने घर जई पानी करें उसके बाद अगर बात करूं तो मैं आप अपने साथ एक yoga mat जरूर लेकर जाएं आप को बैट कर कहीं भी exercise करनी है stretching exercise करनी है या आपका surface hard है आप road type पे आज आपका training है या hard surface पे training है तो एक फूम का एक yoga mat जरूर आप यूज करें जिससे आपको काफी help होगी उसके बाद अगर मैं बात करूं तो आप अपने साथ कोई भी pain relief spray या जरूर रखें क्योंकि खिलाड़ी हमेंसा किसी ना किसी दर्द में चोट में हो सकता है तो आप अपने साथ एक pain relief spray या gel जैसे मूँ या उनी जैल ये कुछ भी आप spray यूज कर सकते हैं उसके बाद अगर हम अगली चीज की बात करें तो आपको पास extra T-shirt आपको ले कर जाना ज़रूरी होता है क्योंकि आप training करते हैं तो काफी sweating होती है जिससे आपके टी-shirt आपके जो इनर शेंडोज है आप वो गिले हो सकते हैं तो आपको चेंज करने के जरूरत होती है तो उसके साथ आप टी-shirt के साथ टावल भी लेकर जा सकते हैं आपको बीच में sweating हो रही है तो जिससे आपको आपना फेश या हैंड अपने क्लि है तो अपने साथ एक form roller आप जरूर रखे form roller या एक soft ball भी आप यूज कर सकते हैं अलग अलग तरीके होते हैं कुछ लोग advanced electronic massager भी अपने साथ carry करते हैं कुछ speed bands होते हैं कुछ rubber bands होते हैं elastic bands होते हैं उनको भी आप अपने बैग में जरूर रखे क्योंकि वह exercise के आपके काम आते हैं तो यह सुचना थी यह information थी आप sports bag में क्या चीज़ carry कर सकते हैं अपने साथ ground ले जाने में अगर आपको यह information informative लगी हो लाबदाएक लगी हो तो आप अपने दोस्तों को यह video जुरूर share करें और हमारे इस चैनल को subscribe करें क्योंकि ऐसी athletic से लेटेड़ और sports से लेट लोज इस चैनल पर आती रहती है थेंक यू